नमस्ते साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana से संबंधित आज के इस खास वीडियो में। तो साथियों, हाल ही में 5 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के तहत लाभार्थियों के खाते में 18वीं किस्त के अंतर्गत साथियों 2000 रुपये जो है ट्रांसफ़र कर दिए गए। जितने लाभार्थियों का बकाया किस्त था वो भी जारी कर दिए गए हैं। ऐसे में भारत के अंतर्गत लगभग लगभग साढ़े नौ करोड़ लाभार्थियों के खाते में ये लाभ पहुँचा है और अभी भी वर्तमान में भी जिन लाभार्थियों को पैसे नहीं मिले हैं उनके खाते में पैसे आ रहे हैं। इसी के बीच साथियों कुछ अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं जिसमें यह बताया जा रहा है कि pm kisan samman nidhi yojana के तहत जो 19वीं किस्त है साथियों वो लाभार्थियों को इस बार जल्दी मिलेगा। तो साथियों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जानकारी दूंगा कि प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के तहत लाभार्थियों के खाते में 19वीं किस्त की राशि जो है कब तक आएगी, सरकार की तरफ से ऑफिशियली क्या जानकारी दी गई है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के द्वारा क्या जानकारी दिया गया है, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को क्लियर करूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि pm kisan samman nidhi yojana के तहत लाभार्थियों के खाते में सालाना तीन किस्तों में साथियों छः हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जाते हैं और ये पैसे लाभार्थियों के खाते में चार महीने के अंतराल में दिए जाते हैं। लेकिन कुछ परिस्थिति के अंदर साथियों लाभार्थियों को पैसे कभी जल्दी और कभी थोड़े से देरी से जो है मिलती है। तो साथियों, वर्तमान में यही अपडेट है कि इस बार जो पैसे मिलेंगे वो थोड़े जल्दी ही मिलेंगे और लाभार्थियों को 19वीं किस्त के लिए ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना होगा। तो साथियों, कौन सा वो डेट है उसके विषय में मैं आप लोगों को अब डिटेल जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर देता हूँ। तो साथियों, कुछ इस प्रकार से लाभार्थियों को सालाना पैसे दिए जाते हैं, जिसमें फाइनेंशियल ईयर के अंदर पहले फाइनेंशियल ईयर के जो installment है साथियों उसमें अप्रैल माह से जुलाई माह के बीच लाभार्थियों के खाते में एक किस्त जो है सालाना दिए जाते हैं। दूसरा साथियों, अगस्त माह से नवंबर माह के बीच जो तीसरी installment है वो लाभार्थियों को सेम फाइनेंशियल ईयर के दिसंबर से मार्च माह के बीच जो है दिए जाते हैं। वर्तमान में जो पैसे लाभार्थियों को 5 अक्टूबर को मिले हैं वो अगस्त से नवंबर माह के बीच जो पैसे दिए जाते हैं उसकी राशि है। इस बार थोड़े जल्दी ही पैसे दिए गए हैं अक्टूबर माह के अंदर और इसके बाद जो लाभार्थियों को पैसे मिलने हैं वो है दिसंबर से मार्च माह के बीच। तो साथियों, जो भी अपडेट्स आ रहे हैं उसमें बताया जा रहा है पैसे जल्दी मिलेंगे। तो साथियों, मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अभी लाभार्थियों को 19वीं किस्त के लिए इंतजार करना होगा, क्योंकि साथियों जब तक दिसंबर माह स्टार्ट नहीं होता है इस योजना के तहत 19वीं किस्त जो है ट्रांसफ़र नहीं की जा सकती है। तो लाभार्थियों को मिनिमम साथियों जो दिसंबर माह है वो इंतज़ार करना है उस तक, और उसके बाद ही इसके जो दोस्तों राशि है वो ट्रांसफ़र की जा सकती है। कई बार पैसे जनवरी माह के अंदर भी ट्रांसफ़र किए जाते हैं, कुछ समय फरवरी में ये पैसे लाभार्थियों के खाते में आते हैं। अगर परिस्थिति वैसी होती है तो लाभार्थियों को दिसंबर के अंदर भी पैसे दिए जा सकते हैं। तो साथियों, अभी मैंने आप सभी को जो एक्सपेक्टेड डेट्स है उसके बारे में जानकारी दी कि कौन से मंथ को ये पैसे ट्रांसफ़र की जा सकती है, बाकायदा जो नियम है वो क्या है, कब से कब पैसे ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं। इसके अंदर साथियों ऑफिशियल तौर पर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और सरकार के द्वारा आखिर में जो है निर्णय लिए जाते हैं कि लाभार्थियों को कब पैसे दिए जाने हैं और उसी के बाद ये पैसे दिए जाते हैं। तो साथियों आप सभी को दिसंबर तक इंतजार करना है, उसके बाद ऑफिशियल तौर पर साथियों सैचुरेशन ड्राइव चलाए जाएंगे, जिसके बाद जानकारी क्लियर हो जाएगी कि कौन से तारीख को लाभार्थियों के खाते में pm kisan samman nidhi yojana के तहत जो 19वीं किस्त है वो रिसीव होगा। तो साथियों वर्तमान में जो भी कन्फ्यूज़न था लाभार्थियों के मन में, काफ़ी जगह पर आप सभी को अपडेट्स देखने को मिल रहे थे कि इसी माह मिलेंगे 19वीं किस्त। साथियों ऐसा नहीं है, मिनिमम दिसंबर तक इंतजार करना है। दिसंबर से मार्च माह के बीच कभी भी पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे, जिसमें मंथ दिसंबर भी हो सकते हैं, जनवरी, फरवरी या फिर मार्च। ऑफिशियल जो अपडेट्स आएंगे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और सरकार की तरफ से, उसकी अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। धन्यवाद।